जब भी हमारे गाय या भैंस जब डिलीवरी करती है, यानी कि पशु के ब्याने के बाद में, बहुत से किसान भाइयों के सामने एक प्रॉब्लम हो जाती है। वह क्या होता है कि जो थन होते हैं हमारे पशु के, जो लेवटी होती है, उसमें पानी उतर आता है, जि जिसमें swelling हो जाती है, सोजन बढ़ जाता है। उसको बहुत से किसान भाई जैसे उसको रगड़ा भी बोलते हैं, कई जगह रगड़ा बोला जाता है, तो वह swelling आ जाती है और उससे काफ़ी परेशान हो जाते हैं। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने, हमारे जो पीछे जो जो भी जैसे बड़े बुज़ुर्ग थे वो इलाज करते थे, बहुत ही सिंपल चीज़ों से वो इलाज करते थे, छोटी-छोटी चीज़ों से, अपने घर से ही अपने पशुओं का इलाज करते थे। लेकिन हम क्या करते हैं कि हमने कभी उन चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया और हम उन सब चीज़ों को इग्नोर करते गए। तो दोस्तों, ज़रूरत है हमें उन बड़े बुज़ुर्गों के जो नुस्खे हैं, उन छोटे-छोटे नुस्खों को अपनाने का। तो आज वही चीज़ मैं आपके सामने लेके आता हूँ इस dairy farming YouTube channel के माध्यम से। तो मैं dev shekhawat स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel dairy farming में। दोस्तों, मैं बताना चाह रहा था कि जब हमारा पशु डिलीवरी कर देता है और डिलीवरी के बाद में उसके जो थन होते हैं, उसकी जो अडर होता है, चड्डा होता है, लेवटी होती है, उसके अंदर swelling आ जाती है, यानी कि पानी सा भरा हुआ दिखाई देता है, जिसको मैंने अभी बताया था कि उस प्रॉब्लम के कारण क्या होता है कि कई बार दूध निकालने में भी दिक्कत आती है और थन बहुत ज़्यादा मोटे-मोटे हो जाते हैं और उसमें बहुत ज़्यादा काफ़ी मतलब दूध निकालने में परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, एक छोटी सी मैं आपको एक फार्मूला बताऊंगा जो आपके रसोई घर से शुरू होता हुआ और आपके पशु तक पहुंचाना है और आपका पशु बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको सिर्फ इतना सा करना है, आपको इस टाइम में, क्योंकि सर्दी का मौसम है और सर्दी के मौसम में हरा धनिया, जो पत्तीदार हनिया धनिया होता है, जो हम सब्जी में भी डालते हैं और चटनी भी जैसे बनाई जाती है हरे धनिए की, बहुत ज़्यादा फेमस है हरे धनिए की चटनी, तो आप हरा धनिया आप प्रयोग में ले सकते हैं। लेकिन इसकी मात्राएं मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। दूसरा एक आइटम आपको लेना है आंवला। जो आंवला फल होता है, उस आंवला फल को आपको काम में लेना है। आंवला फल का आपको पाउडर बना लेना है। अब मात्राएं कितनी कितनी लेनी है, आपने दोनों आइटम जैसे ले लिए तो आप सुबह सुबह खाली पेट अपने पशु को हरे धनिए की लगभग 200 से 250 ग्राम के पत्ते, जो हरे जो पत्ते होते हैं वो पत्ते आप अपने पशु को खिलाइए, 200 से 250 ग्राम सुबह सुबह खाली पेट खिलाने। और जो आंवला पाउडर है, आंवला पाउडर आपको अपने पशु को 50 ग्राम सुबह, 50 ग्राम शाम को गुड़ का लड्डू बना करके और उसके साथ में आप ये दीजिए। लगभग 10 दिन तक आप ये आंवला पाउडर चालू रहने दें। हरा धनिया आपको सिर्फ और सिर्फ 5 दिन देना है और आपके पशु का जो वो जो swelling आई थी, जो सोजन जो उसकी अडर पे चड्डे पे जो swelling आई थी, बिल्कुल मिट जाएगी। तो बस मेरा यही कहना है कि अपने चारों ओर अपने बड़े बुज़ुर्गों से देखिए, सीखिए कि उन्होंने क्या-क्या चीज़ हमें बताई हैं और उन चीज़ों को फिर से अपनाइए। तभी तो हमारा जो ये भारत देश है कि स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत, केमिकल मुक्त भारत, और आप सब लोग इस मिशन में मेरे साथ हैं। तो दीजिए इजाज़त, फिर मिलता हूँ आपसे नई वीडियो और नए टॉपिक के अंदर। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। हम दूसरे भी जो हमारे जो सोशल मीडियाज़ हैं जैसे इंस्टाग्राम, फेसबुक आदि पे भी हम हैं, तो आप हमें उनके ऊपर जाके भी हमें वहाँ से फॉलो कर सकते हैं और वहाँ भी अपना प्यार दे सकते हैं, क्योंकि वहाँ भी हम पशुओं से जुड़ी हुई अनेक प्रकार की वीडियो डालते हैं जो आपके काफ़ी उपयोगी रहेंगे। अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों में शेयर भी करें। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलता हूँ आपसे एक दूसरी वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में।